अस्सलामुअलैकुम, आज हम बनाएँगे झटपट चिकन ग्रेवी। झटपट चिकन ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए 10 से 15 काजू की कलियाँ, एक चम्मच भुना हुआ तिल, दो चम्मच सूखा नारियल, इसे हमने खींच कर भून कर लिया है। अब हम इसकी पेस्ट बना लेंगे। आधा किलो चिकन लेकर हमने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसमें पीसी हुई पेस्ट डालेंगे। इसके बाद इसमें अब जाएगा आधा कप फ्रेश और गाढ़ा दही। ध्यान रहे दही में ज़्यादा खटास ना हो। तीन चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसके बाद इसमें जाएगा पतले स्लाइसेस में कट किया हुआ एक बड़ा टमाटर। पतले स्लाइसेस में कट की हुई एक बड़ी प्याज। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच चिकन मसाला और आधा चम्मच घर में बनाया हुआ गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी, थोड़े से बारीक कटे हुए पुदीने के पत्ते और थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया। स्वादानुसार नमक डालेंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच घर का तीखा मसाला जो हमने घर में बनाया हुआ है। इसके बाद इसमें जाएगी एक हरी मिर्च। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे मसाले चिकन को अच्छे से लग जाए।
आप चाहे तो इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर सकते हैं ताकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं हमारा चिकन और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसे एक से दो घंटे तक मैरिनेट के लिए रखेंगे। एक घंटे के बाद हम एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे और उसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से खड़े मसाले, एक इलायची, एक लवंग और एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा। अब इसमें जाएगा हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन। ऑयल में हम चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगा। थोड़ी देर बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच मक्खन और इसे मिक्स कर देंगे। मक्खन डालने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हम इसे ढककर 9 से 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट के बाद ढक्कन को निकालेंगे। अब हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे तीन छोटे चम्मच फ्राइड ऑनियन, यानी कि तेल में तली हुई प्याज। गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया। और ये तैयार है हमारी आज की रेसिपी झटपट चिकन। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे।